नए भारत की स्पिरीड बन गई है नया भारत नए आयमों को छो रहा है पूरी दुनिया पर अपनी चाप छोड़ रहा है कोरोना महामारी का एक कालखन इसका सबसे बड़ा उधारा है महामारी की शुरुवात में पुरानी सोच वाले लोग भारत को लेकर चिंताए जाहिर कर रहे थे हर कोई कुछ न कुछ कहता रहता था लेकिन अब लोग भारत का उधान दे करके दुनिया को बताते हैं कि देखिए भारत ने ऐसा किया है पहले कहा जा रहा था कि भारत की इतनी बड़ी आबादी भारत को कहां से वैक्षिन मिलेगी कैसे लोगों का जीवन बचेगा लेकिन आज भारत वैक्षिन का सबसे बड़ा सुरक्षा कबच तयार करने वाला देश बन करके आज उभरा है करोलों वैक्षिन डोच हमारे देश में लगाई चुकी है आपको भी सुनकर गर्व होगा कि इसमें भी 99% वैक्षिनेशन हमारी अपनी मेड इन इंडिया वैक्षिनेशन से हुआ है इसी कालवखन में हम दुनिया के सबसे बड़े स्टार्ट अप इको सिस्टिम में से एक बन करके उभरे है हमारे युनिकॉर्ण के संख्या लगातार बढ़ रही है भारत का ये बढ़ता हुआ कदर ये बढ़ती हुई सांक इससे सबसे जादा किसी का सर उंचा होता है तो वो हमारे डाइस्पुरा का है क्योंकि जब देश का संवान बढ़ता है तो लाखो करोडो भारतिय मुल्के लोगों का भी उतना ही संवान बढ़ जाता है उनके प्रती दुनिया का नजरिया बढ़ जाता है इस संवान के साथ नए अवसर भी आते हैं नई भागेदारिया भी आती है और सुरक्षा की भावना भी मजबूत होती है हमारे भारतिय डाइस्पुरा को तो मैं हमेशा भारत का राष्टरदूद मानता रहा हूं सरकार जो बेचती हैं वो तो राष्टरदूद है लेकिन आप जो हैं राष्टरदूद है आप सभी भारत से भार मा भारती की बुलंद आवाज है बुलंद पहचान है भारत की प्रगति देखकर आपका भी सिना चोड़ा होता है आपका भी सिर्व गर्व से उंचा होता है परदेश में रहते हुए हैं आप अपने देश की भी चिंता करते हैं इसलिए विदेश में रहते हुए भारत की सबलता को आगे बढ़ाने में भारत की छवी को और मजबुत करने में भी आपकी बहुत बड़ी भूमी का है हम दुनिया में कहीं भी रहे इंडिया फर्स्ट राश्ट प्रसम हमारी पहली आस्ता होनी चाहिए झाल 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 झाल